नमस्ते। पिछले दो तीन हफ्तों में Vodafone Idea के share price में काफ़ी बड़ी मूवमेंट देखने को मिली है और काफ़ी हाई वॉल्यूम्स में भी ट्रेडिंग हो रहा है। और जब से वो ट्वेल्व रुपीज़ के ऊपर आ गया है, अभी चौदह रुपये के नज़दीक पहुँच रहा है। तो इन पिछले दो हफ्तों में ऐसा देखा गया है कि बहुत सारे रिटेल शेयर होल्डर्स इसमें जंप मार रहे हैं, इस उम्मीद में कि ये Vodafone Idea का share price बहुत ही जल्द एक मल्टी बैगर स्टॉक बन जाएगा और बीस रुपए के ऊपर के लेवल पे बहुत जल्द भागने वाला है। इसके रिलेटेड काफ़ी ट्रेडर लोग इसमें काफ़ी रूमर्स फ्लोट कर रहे हैं कि इसमें इसका जो Fund Raising होने वाला है उसके बारे में भी, उसके बिजनेस ऑपरेशंस के बारे में भी, एजीआर ड्यूज के बारे में भी। तो ये सारी बातों में से जो रूमर्स है वो हमें साइड में करने बहुत ज़रूरी है। तो सारे रिटेल शेयर होल्डर्स को, यानी कि जिन्होंने ऑलरेडी Vodafone Idea में इन्वेस्ट किया है या फिर जो इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं, इन सब के लिए कुछ बहुत ही Important Facts मैं आपके सामने लेके आया हूँ। ये फैक्ट्स पे काफ़ी लोगों ने पिछले दो हफ्तों में या पिछले हो सकता है एक डेढ़ साल में इस पे ध्यान नहीं दिया है, और स्पेशली जब से Fund Raising का अनाउंसमेंट आया है तब से मेरे ख्याल से बहुत लोगों ने इसके बारे में सोचा नहीं है। तो ये फैक्ट्स बहुत समझना बहुत ही ज़रूरी है, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। उन फैक्ट्स पे जाने से पहले रूमर्स के बारे में जल्दी से एक ध्यान दे देते हैं कि फिलहाल काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़, ज़्यादातर पॉजिटिव न्यूज़ और रूमर्स ही बॉम्बार्ड किए जा रहे हैं अलग-अलग फोरम्स में भी। Okay, so retail share holders जो ये सारे फोरम्स पढ़ते हैं तो उन पे काफ़ी इस पे असर होता है। उनको लगता है कि सिर्फ पॉजिटिव ही हो रहा है कंपनी में, कुछ भी नेगेटिव नहीं हो रहा है। uh, काफ़ी सारे इसमें से रूमर्स जो है वो हो सकता है सही ना निकले, आने वाले दिनों में पता चल ही जाएगा। Fund Raising, अभी Vodafone Idea ने सितंबर के एजीआर, सुप्रीम कोर्ट का जो एजीआर रूलिंग आया था उसके बाद ही बहुत जल्द अनाउंस कर दिया था कि वो Fund Raising करेंगे। 25,000 करोड़ का Fund Raising अनाउंस किया हुआ है, जिसमें से अराउंड 15,000 करोड़ का इक्विटी कैपिटल एक्सपेक्टेड है और बचा हुआ डेट कैपिटल। तो इस Fund Raising का अभी हो सकता है फाइनल स्टेजेस में डिस्कशंस या नेगोशिएशंस चल रहे हों, तो उसके बारे में भी काफ़ी लोग रूमर्स फ्लोट कर रहे हैं कि Investors कौन-कौन होगा होंगे। काफ़ी सारे बड़े-बड़े टेक्नोलॉजी कंपनीज के भी नाम आ रहे हैं। इनफैक्ट अगर आप ध्यान दें तो कुछ महीने पहले भी ये रूमर्स फ्लोट हुए थे जब जियो प्लेटफॉर्म्स में काफ़ी बड़े-बड़े Investors पैसा लगा रहे थे, तब ऐसा माना जा रहा था कि Vodafone Idea में भी गूगल इन्वेस्ट करने वाला है, लेकिन वो बात सही नहीं निकली। गूगल ने इनफैक्ट जियो प्लेटफॉर्म्स में इन्वेस्ट किया। तो मेरी आपसे सिर्फ ये रिक्वेस्ट थी इसके थ्रू कि रूमर्स पे भरोसा मत कीजिए। जब तक एक फाइनल अनाउंसमेंट नहीं आता तब तक Fund Raising के किसी भी रूमर पे भरोसा मत कीजिए। Expectations रियलिस्टिक बनाए रखें। ओके, सो ये जो लोग कह रहे हैं कि share price बीस रुपए के ऊपर बहुत जल्द शूट होने वाला है या फिर Fund Raising twenty five rupees के ऊपर के लेवल पे होने वाला है वगैरह वगैरह, ये सारे रूमर्स पे फिलहाल भरोसा मत कीजिए। ओके, Realistic Expectations रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो आने वाले स्लाइड में मैं जो फैक्ट्स आपके सामने रखने वाला हूँ उसके बारे में आप ध्यान से सुनिए, समझिए और फिर खुद सोचिए इसके बारे में कि जो बातें मैं अभी आपसे शेयर करने वाला हूँ क्या वो सही है या नहीं। ओके, तो आइए शुरू करते हैं। अब जो फैक्ट्स मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ वो बेसिकली Vodafone Idea का जो पहले वाला Fund Raising हुआ था, ओके, उस वक्त दो साल पहले अराउंड फरवरी मार्च के महीने में 2019 में, यानी कि अभी दो साल उसको ऑलमोस्ट पूरे होने को आए हैं, तो उस वक्त उन्होंने एक राइट्स इशू के थ्रू Fund Raising किया था। 25,000 करोड़ का टोटल कैपिटल उन्होंने रेज किया था। ओके, और उस 25,000 करोड़ के Fund Raising के लिए उन्होंने प्राइसिंग जो अनाउंस किया था वो काफी शॉकिंग था उस वक्त। प्राइस उन्होंने अनाउंस किया था सिर्फ 12.5 रुपीस पर शेयर, यानी कि इतने बड़े कैपिटल 25,000 करोड़ के कैपिटल रेजिंग के लिए जब उन्होंने ये प्राइस अनाउंस किया तब आ, समझ में आया कि अराउंड 2000 करोड़ नए शेयर्स इशू होने वाले थे उस वक्त इस राइट्स इशू में। उस वक्त कंपनी का share price मार्केट में जो चल रहा था, मैं खुद उस वक्त एक शेयर होल्डर था Vodafone Idea का। उस वक्त मैं आ, मुझे याद है कि share price जो था वो थर्टी रुपीज़ के थोड़ा सा ऊपर ट्रेड हो रहा था, मे बी अराउंड थर्टी टू के आसपास ट्रेड हो रहा था जिस दिन ये अनाउंसमेंट आया। और जैसे ही ये अनाउंसमेंट आया मैंने ये फिगर्स देखे कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ का Fund Raising हो रहा है और सिर्फ twelve point five rupees पर शेयर के प्राइस पे, तो मैंने इमीडिएटली वो सारे के सारे मेरे जो शेयर्स थे थोड़े से लॉस में क्यों ना हो लेकिन मैंने बेच दिए थे। उसका रीज़न यही था कि मुझे लगा था कि इतना बड़ा जब नंबर ऑफ शेयर्स इशू होने वाले हैं और इतने सस्ते प्राइस पे, तो डेफिनेटली मार्केट में भी वो प्राइस गिरना तो है ही। ओके, सो उस एक्सपेक्टेशन पे मैंने वो बेच दिए थे। उस Fund Raising में ऑब्वियसली इतने सस्ते प्राइस में कौन अपॉर्चुनिटी छोड़ता। प्रमोटर्स ने भी उनका जो 75% के आसपास का जो शेयर होल्डिंग था वो मेंटेन करने के लिए फ्रेश कैपिटल इन्वेस्ट किया था। ओके, सो अभी कुछ इंपॉर्टेंट बातें ये ध्यान में रखते हैं कि उस वक्त यानी कि फरवरी मार्च 2019 के दौरान Vodafone Idea की बिजनेस सिचुएशन कैसी थी। तो मेरे हिसाब से Vodafone Idea आज के मुकाबले काफ़ी स्ट्रॉन्गर पोजीशन में था दो साल पहले। उनके पास काफ़ी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स थे आज के मुकाबले। उनका जो क्वार्टरली टोटल इनकम का फिगर था वो ऑलमोस्ट ट्वेल्व थाउजेंड करोड़ के नज़दीक था, आज वो फिगर 11,000 करोड़ के नीचे है, यानी कि अराउंड नाइन टू टेन परसेंट नीचे है। याद रखिए दो साल में Vodafone Idea ने कोई प्रोग्रेस नहीं किया टोटल इनकम फ्रंट में। इनफैक्ट उनका जो क्वार्टरली टोटल इनकम फिगर जो है वो आज ऑलमोस्ट एट टू टेन परसेंट नीचे चल रहा है दो साल पहले के मुकाबले। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैंने आपके सामने लिखा है वो है कि उस वक्त उनका जो 4G यूजर बेस जो है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर काफी फास्ट ग्रो हो रहा था। मेरे पास पूरा डेटा है जिसमें मैंने देखा है कि 4G user base उस वक्त वो हर क्वार्टर में तकरीबन 5 मिलियन 4G users add कर रहे थे। इन आज के मुकाबले वो काफ़ी फास्टर ग्रोथ थी। इनफैक्ट डेटा कंजम्पशन भी उस वक्त 12 परसेंट या 11 percent quarter on quarter grow हो रहा था। आज के मुकाबले वो काफ़ी फास्टर है। इनफैक्ट पिछले चार क्वार्टर्स में Vodafone Idea ने बहुत ज़्यादा 4G यूजर्स ऐड नहीं किए हैं। तो ये आज की फैक्ट है जो आपको भूलनी नहीं चाहिए। डेटा कंजम्पशन का डेटा भी नंबर्स भी देखे तो इनफैक्ट सितंबर क्वार्टर जो लास्ट रिपोर्टेड क्वार्टर है उसमें उन्होंने नेगेटिव ग्रोथ रिपोर्ट की है डेटा कंजम्पशन में। तो ये भी फैक्ट आप प्लीज इग्नोर मत कीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स है जिसके ऊपर हम कंपनी के प्रोग्रेस को स्टडी करते हैं। तो ये पैरामीटर्स में उस वक्त Vodafone Idea डेफिनेटली बहुत ही स्ट्रॉन्गर पोजीशन में था आज के मुकाबले। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, उस वक्त यानी कि मार्च 2019 में जब ये राइट्स इशू अनाउंस हुआ था, उस वक्त Vodafone Idea के सर पे कोई भी एजीआर ड्यूज का बर्डन नहीं था। याद रखिए वो एजीआर ड्यूज का बर्डन का न्यूज जो शुरू हुआ वो अक्टूबर 2019 में शुरू हुआ। ये फंड रेजिंग हुआ था मार्च 2019 में, यानी कि उस वक्त जब उन्होंने ये 12.5 रुपीस का प्राइस अनाउंस किया था उस वक्त Vodafone Idea को इमेजिनेशन में भी नहीं था कि उनको इतना बड़ा एजीआर ड्यूज का अमाउंट देने की जरूरत पड़ने वाली है। तो ऐसे सारे सिचुएशन में जब उन्होंने 12.5 रुपीस का प्राइस अनाउंस किया था राइट्स इशू के लिए, आज जब Vodafone Idea की बिजनेस सिचुएशन काफी वीकर है उस वक्त के मुकाबले, उस ऐसे सिचुएशन में हम ऐसा कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि Vodafone Idea जो नया फंड रेजिंग अभी करने वाला है वो 12.5 रुपीस पर शेयर के ऊपर होगा। मेरे हिसाब से वो ऑलमोस्ट नामुमकिन है। इनफैक्ट कोई भी बड़ा इन्वेस्टर इसके ऊपर की प्राइस देने को तैयार नहीं होगा। अगर मैं खुद वो इन्वेस्टर होता तो मैं डेफिनेटली बार्गेन करता और मे बी मैं फेस वैल्यू या फेस वैल्यू के थोड़ा नीचे भी प्राइस पुश करता, लेकिन 12.5 के ऊपर की प्राइस तो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है आज की सिचुएशन में उनको फंड रेजिंग में मिलना। ओके, सो ये बातें भूलिएगा मत। अब अगली स्लाइड में कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स देखते हैं।
आज Vodafone Idea का इक्विटी कैपिटल जो है वो है 28,700 करोड़ के ऊपर। उसके फेस वैल्यू दस रुपए पर शेयर है, यानी कि उनके जो नंबर ऑफ शेयर्स जो इशूड अभी है इस वक्त वो है 2873 करोड़ शेयर्स। काफी बड़ा फिगर है, है ना। आज अगर हम मार्केट कैप अगर कैलकुलेट करें, आज 13 या 14 रुपीस के प्राइस पे अगर इस इतने नंबर ऑफ शेयर्स को अगर मल्टीप्लाई करें तो ऑलरेडी Vodafone Idea का जो मार्केट कैप है वो ऑलमोस्ट 40,000 करोड़ के आसपास आ जाता है। ओके, सो एडिशनल अभी उनको कितने कैपिटल की जरूरत पड़ने वाली है, तो इसमें इक्विटी पोर्शन जो है वो एक्सपेक्टेड है कि 12,000 से 15,000 करोड़ के रेंज में होगा। एक्सपेक्टेड इशू प्राइस मैंने फिलहाल एक एज्यूम किया है कि ट्वेल्व, 10 से 12 रुपीस पर शेयर के रेंज में होगा। ओके, ये भी मैं स्लाइटली ऑप्टिमिस्टिक फिगर बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने पहले जो वाले स्लाइड में जो आपको फैक्टर्स सारे बताए उसके मुकाबले मुझे लगता है ये 10 टू 12 रुपीस का रेंज भी थोड़ा सा ऑप्टिमिस्टिक है, लेकिन मान के चलते कि इस रेंज में उनका फंड रेजिंग नया होगा। Okay, so 10 to 12 rupees के प्राइस पे अगर वो नए शेयर्स इशू करते इतने कैपिटल के लिए तो कितने नंबर ऑफ शेयर्स इशू होंगे, तो अराउंड 1000 से लेके 1500 करोड़ शेयर्स नए इशू होने वाले हैं इस प्राइस पे। ओके, सो इतने नंबर ऑफ शेयर्स इशू होने के बाद टोटल जो नंबर ऑफ शेयर्स हो जाएँगे, सो ये पहले वाले अराउंड 2900 करोड़ शेयर्स प्लस ये नए वाले शेयर्स, ये मिला के Vodafone Idea के जो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हो जाएँगे वो 3900 से 4400 करोड़ शेयर्स के बीच में पहुँच जाएँगे। याद रखिए ये फिगर काफी बड़ा है। अभी इसमें ऑब्वियसली प्रमोटर्स भी कुछ पोर्शन मेरे ख्याल से इन्वेस्ट डेफिनेटली करेंगे इस नए फंड रेजिंग में। मेरे हिसाब से एटलीस्ट वोडाफोन पीएलसी को तो उनका जो शेयर होल्डिंग फिलहाल जो है वो मेंटेन करने में ज़रूर इंटरेस्ट होगा, तो वो लोग तो डेफिनेटली इन्वेस्ट करेंगे। हो सकता है बिरला ग्रुप भी इन्वेस्ट करे और उनका कंबाइंड शेयर होल्डिंग 75% के नज़दीक वो लोग मेंटेन करे, क्योंकि अगर प्राइसिंग बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला है तो मैं भी समझता हूँ कि वो लोग अपना स्टेक डाइल्यूट करना नहीं चाहेंगे। ओके, सो ये सारी बातें अगर आप ध्यान में रखें तो जो नंबर ऑफ शेयर्स है वो काफ़ी बड़ा होने वाला है। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि Vodafone Idea आज एक लॉस मेकिंग कंपनी है। इस फंड रेजिंग की मदद से वो लोग आने वाले 2 3 4 क्वार्टर्स में कैपिटल एक्सपेंडिचर करके उनका इन रेवेन्यू ग्रोथ बूस्ट करना चाहते हैं, नए सब्सक्राइबर्स जोड़ने की कोशिश करना चाहते हैं। उनको कम से कम 20 से 25% रेवेन्यू ग्रोथ की ज़रूरत है सिर्फ ऑपरेटिंग ब्रेक इवन अचीव करने के लिए, यानी कि उनके सिर्फ सारे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, इंटरेस्ट कॉस्ट वगैरह ये सब मिला के जो टोटल खर्चे होते हैं वो ब्रेक इवन लेवल पहुँचने के लिए उनको एटलीस्ट 20% से 25% का रेवेन्यू ग्रोथ एक्सपेक्टेड है।
उसके आगे एजीआर ड्यूज का फिगर अभी अगर कम भी होता है, हमें एग्जैक्टली पता नहीं है वो कम होगा कि नहीं होगा, जो सुप्रीम कोर्ट का रूलिंग और कितने दिन खींचा जाएगा वो भी हमें पता नहीं है, लेकिन मान के चलिए कि मिनिमम ट्वेंटी, ट्वेंटी टू थाउजेंड करोड़ का अगर एजीआर ड्यूज आता है इंस्टेड ऑफ अभी जो फिलहाल 58,000 करोड़ का फिगर पे हम लोग बैठे हैं, तो अब फिर भी उनको कुछ ना कुछ मतलब अराउंड 15,000 करोड़ की तो तैयारी एजीआर ड्यूज के लिए करनी पड़ेगी, वो भी एक आउटगो ही होगा। सो वो ब्रेक इवन अचीव करने के लिए Vodafone Idea को अराउंड 30 से 40% का रेवेन्यू ग्रोथ एक्सपेक्टेड है। इनफैक्ट उनको ज़रूरत है, एक्सपेक्टेड नहीं ज़रूरत है। तो ये सब फैक्टर्स आप ध्यान में रखिए और फिर अपने एक्सपेक्टेशंस बनाइए। जो लोग भी आप, आपको बता रहे हैं कि Vodafone Idea का share price बहुत ही जल्द तीस रुपए, चालीस रुपए या सौ रुपए पे पहुंचने वाला है, वो आपको सिर्फ ख्वाब दिखा रहे हैं। ऐसा रियलिटी, रियलिटी में होने के चांसेस नेग्लिजिबल, मैं तो ना के बराबर कहूंगा। Realistic एक्सपेक्टेशन यही रहेगा कि आज जो share price है तेरह, साढ़े तेरह रुपए या चौदह रुपए का जो चल रहा है, ये प्राइस ऑलरेडी थोड़ा सा ओवर वैल्यूड जोन में पहुंच गया है। हाँ, मार्केट में थोड़ा बहुत ओवर वैल्यूएशन चलता ही रहता है, हो सकता है चौदह पंद्रह रुपए तक भी चला जाए, लेकिन उसका रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन मैं कहूँगा कि दस रुपए के आसपास ही है। यही प्राइस पे आज की जो, जो भी उसमें रिस्क एलिमेंट है वो दस रुपए के प्राइस पे सही लगती है। दस के नीचे थोड़ा थोड़ा सस्ता लगने लगेगा। तो अगर किसी को फ्रेश इन्वेस्टमेंट करनी है तो मैं सजेस्ट करूंगा दस रुपए के नीचे अगर Vodafone Idea का share price कभी भी आने वाले छह महीनों में डिप करता है तो उस वक्त खरीदने का सोचिए। और हाँ, ध्यान रखिए कि Vodafone Idea का जो क्वार्टरली बिजनेस प्रोग्रेस है उस पर भी ज़रूर ध्यान रखिए। मैं रेगुलर अपडेट्स लाते रहता हूँ उनके रिजल्ट्स अनाउंसमेंट के बाद या फिर मंथली सब्सक्राइबर डेटा के बाद, तो वो उस पर भी ध्यान रखिए। ये प्रोग्रेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर कंपनी सही रास्ते पे प्रोग्रेस करती जाती है तो अगले चार क्वार्टर्स में मेरा, मेरी उम्मीद है कि वो ब्रेक इवन अचीव कर लेगी।